Endometrial lining यानी कि बच्चेदानी के अंदर की जो लाइनिंग होती है, उसके लिए आप लोग मेरे से काफ़ी क्वेश्चंस पूछते हैं कि मैडम ये कितना होना चाहिए, कितनी मिलीमीटर होनी चाहिए, पूरी साइकिल में कब कब कितनी बार होनी चाहिए, आईवीएफ फेलियर क्यों होता है, लाइनिंग कितनी होनी चाहिए कि मैं conceive कर जाऊं, कि मेरे को पीरियड्स ठीक से आ जाएं। तो इसके बारे में आज मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताने वाली हूँ। कुछ भी हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि जो मैं बता रही हूँ एग्जैक्टली वैसा ही होगा, लेकिन हाँ एक तकरीबन एक अप्रॉक्सीमेट आइडिया आपको मैं दूंगी इस वीडियो में। सो गाइस, endometrial lining आपकी पूरे महीने चेंज होती है, वो एक बार स्टैटिक नहीं रहती है, ये आपको भी पता है। जब आपको पीरियड्स आते हैं इस समय ये पूरी की पूरी लाइनिंग झड़ जाती है। झड़ने के बाद ये सिर्फ वन मिलीमीटर रह जाती है, क्योंकि जो आपकी लाइनिंग है उसको हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। हम मेडिकल स्टूडेंट्स को जो पढ़ाते हैं, ये जो लाइनिंग है तीन पार्ट्स में होती है। तो इसमें जो सबसे नीचे वाली बेसल लेयर होती है ये वन मिलीमीटर टू मिलीमीटर की होती है। तो पूरे पीरियड्स खत्म होने के बाद ये सिर्फ वन और टू मिलीमीटर रह जाती है, बाकी ऊपर की पूरी फंक्शनल लेयर खत्म हो जाती है, गिर जाती है। ठीक है, तो पीरियड्स के जस्ट बाद ये वन से टू मिलीमीटर, अब ये धीरे धीरे ग्रो करना शुरू करती है, क्योंकि आपके अंदर हार्मोन यानी कि ईस्ट्रोजन बढ़ना शुरू होता है, क्योंकि अब ये वापस से नेक्स्ट साइकिल की तैयारी करते हैं। तो अगले दस पंद्रह दिन, चौदह दिन तक जब तक ओवुलेशन नहीं होता, ईस्ट्रोजन हार्मोन इसको धीरे धीरे बड़ा करता है। तो बड़े होते होते ये करीब करीब दस से बारह मिलीमीटर पहुंच जाती है। किसी में सात आठ मिलीमीटर पहुंचती है, किसी में दस बारह पहुंचती है, पर बारह तक नॉर्मल है। ठीक है, तो बारह मिलीमीटर तक या दस मिलीमीटर तक ये ओवुलेशन से पहले हो जाती है।
ओवुलेशन के बाद जब अंडा फूट जाता है तो ईस्ट्रोजन तो कम हो जाता है, आपका दूसरा हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन आ जाता है। अब ये जो है आपकी बच्चेदानी की लाइनिंग को मोटा करता है, उसको ग्रो नहीं करता, जितनी ग्रो हो गई हो गई, जितने सेल्स बनने थे बन गए, अभी उसको मोटा करता है, उसके अंदर खाना भरता है, न्यूट्रिशन भरता है, उसके अंदर ब्लड वेसल्स भरता है। क्यों? क्योंकि ये वेट कर रहा है कि शायद पेशेंट प्रेग्नेंट हो जाए। तो अगर यूट्रस प्रेग्नेंट हो गया तो ये जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है वो पूरी तैयारी करता है उस बच्चे के लिए, उस घर को पूरा तैयार करता है, किचन भरता है उसके खाने के लिए, ठीक है। ये करता है ये दस दिन, चौदह दिन पे अंडा निकला, चौबीस दिन तक यानी कि चौबीसवें दिन तक, अगले दस दिन तक बच्चे की तैयारी होती है। अगर चौबीसवें दिन तक बच्चा नहीं ठहरा तो बॉडी को पता चल जाता है भैया बच्चा नहीं ठहरा, हमारा अंडा फूट के निकल गया, वो खत्म हो गया है, अब पीरियड्स की तैयारी करनी है क्योंकि अगले चार पाँच दिन के अंदर पीरियड्स आने हैं। तब ये हार्मोन नीचे गिरना शुरू होता है और ये जितनी भी तैयारियां हुई थी किचन की ये सब खत्म होनी शुरू होती हैं, ब्लड वेसल टूटने शुरू हो जाते हैं, अंदर जो Endometrial lining थी जो दस से बारह थी ओवुलेशन के समय, वो चौबीसवें दिन जब बच्चे की तैयारी हो रही थी करीब दो मिलीमीटर और बढ़ जाती है, चौदह मिलीमीटर तक पहुंच जाती है। ये बहुत मैक्सिमम बता रही हूँ चौदह, कई लोगों की दस तक ही जाती है, तो डिपेंड करता है आपको कितना पीरियड आता है। तो जब ये चौदह मिलीमीटर तक पहुंच जाती है उसके बाद ये गिरना शुरू होती है और अट्ठाईसवें उनतीसवें दिन आपको पीरियड आ जाता है। तो ये एक मोटी मोटी तौर पर आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल की पूरी साइकिल है कि शुरू में वन से टू मिलीमीटर, उसके बाद ओवुलेशन के समय दस से बारह, और शुरू में उसके बाद बाद में जब बच्चे की तैयारी करते हैं तो एक दो मिलीमीटर और बढ़ता है, उसके बाद पीरियड्स आ जाते हैं, वापस ये पूरी झड़ के एक मिलीमीटर मिलीमीटर रह जाती है। अब आप पूछेंगे मैडम कितना होना चाहिए कि मेरे को प्रॉपर पीरियड्स आए? प्रॉपर पीरियड आने के लिए कम से कम आठ से दस मिलीमीटर तो होना ही चाहिए, तभी आपको प्रॉपर पीरियड आएगा। कितनी पेशेंट्स मेरे पास आती हैं कि मैडम मेरे को पीरियड ही नहीं आता, एक पैड दो पैड लगाती हूँ दो दिन में खत्म। तो उनकी जब हम यूट्रस की लाइनिंग देखते हैं तो वो बहुत पतली होती है, चार मिलीमीटर पाँच मिलीमीटर। तो ऐसे में पीरियड आएगा कैसे? अभी क्यों होता है इस बात पे मैं बाद में आऊँगी। तो इस तरह के पेशेंट्स में जिनमें लाइनिंग नहीं बन रही है उनको पीरियड्स कम आते हैं, या फिर किसी किसी केस में लाइनिंग तो अच्छी बनती है पर अंदर निकलने का रास्ता नहीं है, अंदर पूरे ऐसे रेशे रेशे जम गए, बच्चेदानी के अंदर रुकावटें आ गई हैं, जिसको हम एशरमैन सिंड्रोम बोलते हैं। किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हुआ, ट्यूबरकुलोसिस हुआ, कुछ भी हुआ यूट्रस के अंदर, या फिर कोई और गांठ बन गई, फाइब्रॉइड बन गया, इस वजह से पीरियड्स कम आते हैं। तो उस पर हम बाद में आएंगे, ठीक है। तो यूट्रस की लाइनिंग आपको पहली बात तो पीरियड लाने में हेल्प करती है। दूसरी चीज़ बड़ा कॉमन क्वेश्चन है कि मेरा इम्प्लांटेशन फेलियर क्यों हुआ, मैंने तो आईवीएफ कराया था, मेरा बच्चा चिपका क्यों नहीं, इम्प्लांट क्यों नहीं हुआ? उसके लिए अगर आप किताबें देखें या फिर आप डॉक्टर से पूछें तो बड़ी वेरीड आंसर्स हैं। मोटी मोटी तौर पे सेवन मिलीमीटर को एक बेंचमार्क बनाया गया है कि सेवन मिलीमीटर से कम होगा तो बच्चा इम्प्लांट नहीं होगा। तो ये जो लोग आईवीएफ कराते हैं या आईयूआई कराते हैं या फिर अपनी फॉलिकुलर मॉनिटरिंग करा के देख रहे हैं कि भाई बच्चा क्यों नहीं ठहर रहा है, उनके लिए एक ये इन्फॉर्मेशन है कि आपकी लाइनिंग सात से आठ मिलीमीटर अगर पहुंच गई है तो चांसेस अच्छे हैं कि प्रेगनेंसी हो जाएगी।
ऐसा नहीं है कि चार मिलीमीटर पे प्रेगनेंसी नहीं होगी, चार पे भी होती है और आठ दस पे भी नहीं होती है। तो मेडिकल साइंस में हर चीज़ it's like a see saw, जरूरी नहीं जो हमने कह दी वो बिल्कुल पत्थर की लकीर है, ऐसा नहीं है। बट मोटी मोटी तौर पे सात मिलीमीटर को बेंचमार्क बनाया गया है कि सात से कम होगी तो प्रेगनेंसी फेलियर के चांसेस हैं, सात से ज़्यादा होगी तो चांसेस हैं कि बच्चा अच्छे से इम्प्लांट होके चिपक जाएगा यूट्रस पे और ग्रो कर जाएगा। अब आते हैं आपकी यूट्रस की लाइनिंग कम क्यों बनी, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं भाई मेरी यूट्रस की लाइनिंग कम बन रही है तो मैं करूँ क्या उसके लिए। पहली बात तो बनी क्यों कम, आपके हॉर्मोन्स में गड़बड़ है, आपको ईस्ट्रोजन लेवल प्रॉपर नहीं है तो इसलिए ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, आपके प्रोजेस्ट्रॉन में दिक्कत है। तो ये सारे सप्लीमेंट्स आपके डॉक्टर पहले चेक करेंगे, पहले आपको मेडिसिन देंगे या फिर आपके आप पहले हार्मोन टेस्ट कराएंगे, देखेंगे किस हार्मोन में गड़बड़ आ रहा है। ठीक है, तो पहले तो हो गया हार्मोन की कमी। दूसरी चीज़ ब्लड फ्लो की कमी, आपके बच्चेदानी में प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं आ रहा है, ये भी एक तरह से एक समझ लो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हो गए, या फिर यूट्रस के ब्लड वेसल्स में अंदर रुकावट है। जैसे कि कहते हैं ना प्रेगनेंसी में पीआईएच क्यों होता है, प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर क्यों बढ़ जाता है, तो यूट्रस के अंदर जो ब्लड वेसल्स जा रहे हैं, जो यूट्राइन आर्टरी के जो पतली पतली कैपिलरीज हैं, उसके अंदर फ्लो प्रॉपर नहीं हो रहा है, उसको बढ़ाने के लिए भी दवाइयाँ आती हैं, ब्लड थिनर्स आते हैं। ठीक है, तो ये तो दो कारण हो गए। तीसरा कारण आपके बच्चेदानी के अंदर कोई गांठ है, जैसे फाइब्रॉइड हो गया, सेप्टम हो गया, तो कोई भी इररेगुलरिटी जो कि यूट्रस की शेप को ख़राब कर रही है, यूट्रस की ब्लड वेसल्स को दबा रही है, यूट्रस की जो प्रॉपर फंक्शनिंग है उसको ख़राब कर रही है, उस केस में आपकी लाइनिंग कम बनेगी। किसी तरह का कोई स्कार टिश्यू, यानी कि आपकी यूट्रस में कोई सर्जरी हुई थी, पहले फाइब्रॉइड था वो काट के निकाला गया है, या तो पेट से काट के निकाला है, या अंदर से यूट्रो हिस्ट्रोस्कोपी से काट के निकाला है, कहीं भी कोई भी सर्जरी होती है तो आसपास का टिश्यू डैमेज होता है। ठीक है, या तो वहाँ पर डैमेज बिकॉज ऑफ जो हमने इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करे, सीजर यूज़ करी, या फिर हमने कोई कॉटरी गर्म मशीन यूज़ करी उसकी वजह से हो गया, या फिर कोई इन्फेक्शन हो गया। किसी भी तरह का इन्फेक्शन अगर यूट्रस में हो जाए, जिसको हम एंडोमेट्राइटिस बोलते हैं, तो आपकी endometrium में खराबी आती है। और लास्ट पॉइंट ये होता है इसका कि कोई आपको डाइटरी डेफिशिएंसी है, स्पेशली आयरन डेफिशिएंसी, ब्लड की कमी की वजह से भी यूट्रस की लाइनिंग कम बनती है, क्योंकि वहाँ पर सारा खेल ब्लड सप्लाई का ही है। तो अगर आपका हीमोग्लोबिन कम होगा तो प्रॉपर लाइनिंग नहीं बनेगी और बच्चा ठीक से चिपकेगा नहीं, आपको पीरियड्स भी ठीक से नहीं आएंगे। अब इसकी रेमेडी क्या है, आप कैसे अपनी यूट्रस की लाइनिंग को बढ़ा सकती हैं? सबसे पहले तो आप खुद क्या कर सकती हैं, आप अपनी डाइट में चेंजेस लाइए, आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाइए जिससे आपका आयरन लेवल बढ़ेगा, आपका ब्लड फ्लो बढ़ेगा, आपका हीमोग्लोबिन अच्छा होगा, रक्त संचार अच्छा होगा यूट्रस में, तो लाइनिंग अपने आप बनेगी। आप प्रॉपर विटामिन्स एंड मिनरल्स वाला फूड खाइए, यानी कि बैलेंस डाइट खाइए, अच्छे फ्रूट्स लीजिए, हेल्दी जो फैट होता है जैसे एवोकाडो हो गया, ग्राउंड नट्स हो गए यानी कि मूंगफली हो गई, जितने भी ड्राई नट्स होते हैं ये सब लीजिए। तो अच्छी बैलेंस डाइट लेंगे और ये जो फैट फूड्स होते हैं, जो कन्फेक्शनरीज होते हैं, इनको कम करेंगे तो फैट कम बढ़ेगा, आपका ब्लड फ्लो अच्छा रहेगा और आपके यूट्रस की लाइनिंग बेटर होगी। सेकेंडली, आप थोड़ा सा हॉट फोमेंटेशन अपने यूट्रस का कर सकते हैं।
कई बार ऐसा होता है कि ब्लड सप्लाई बढ़ाने के लिए हमको हल्का सा हॉट फोमेंटेशन देने की जरूरत पड़ती है, तो आप अपने पेट की गर्म सिकाई कर सकती हैं, उससे भी थोड़ा आपको आराम मिलेगा, पेट दर्द भी कम होता है और ब्लड फ्लो भी बेटर होता है। सिर्फ हीटिंग पैड ही नहीं, आप चाहें तो गर्म चीज़ें भी ले सकती हैं, जैसे गर्म सूप ले लिया, गर्म चाय ले ली, या फिर आपने सॉक्स पहन लिए। जस्ट अपनी बॉडी को गर्म रखना है। बॉडी को गर्म रखने से आपका रक्त संचार, आपका ब्लड फ्लो बेटर होगा, स्पेशली वो लोग जो प्रेगनेंसी का ट्राई कर रहे हैं, जिनका ओवुलेशन इंडक्शन चल रहा है या आईवीएफ चल रहा है। ठीक है, तो ये तो हो गए दो होम रेमेडीज़। अब डॉक्टर्स आपको क्या देंगे? सिंपल सी बात है, यूट्रस की लाइनिंग बढ़ाने के लिए हम आपको देते हैं ईस्ट्रोजन। ईस्ट्रोजन हार्मोन ये एक बहुत ही मेजर हार्मोन है जो कि ईस्ट्राडियोल के नाम से आता है, जिसको कि 2 मिलीग्राम की टैबलेट के थ्रू हम दिन में 2 बार 3 बार आपको देते हैं, डिपेंडिंग आपको कितनी ज़रूरत है। तो ये तो हो गया ईस्ट्रोजन हार्मोन। साथ ही कुछ आयरन टैबलेट्स जो कि आपके हीमोग्लोबिन को ठीक करें, कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स, क्योंकि जब जब डाइजेशन पुअर होगा तब तब आपके जो आयरन के एब्जॉर्प्शन वाले सेल्स हैं वो गड़बड़ा जाएंगे। जब जब डाइजेशन पुअर होगा आपकी गट में प्रॉब्लम होगी, बैक्टीरिया आएगा, तो आपके पूरे ब्लड फ्लो, आपकी पूरी बॉडी में मेटाबॉलिज्म में प्रॉब्लम होगा और इन्फ्लेमेशन होगा। तो डाइजेस्टिव एंजाइम्स, विटामिन्स, मिनरल्स, ये सारे आप अपने खाने के थ्रू भी ले सकते हैं और डॉक्टर भी आपको सप्लीमेंट्स देंगे अलॉन्ग विद ईस्ट्रोजन। साथ ही में last but not the least exercise बहुत ज़रूरी है। कुछ एक्सरसाइजेज हम गर्भ संस्कार में भी कराते हैं जो आपकी यूट्रस के लिए बहुत अच्छी होती हैं, जैसे पैर ऊपर करके जो एक्सरसाइज होती है that is good for your uterus, आपके जेनिटल ऑर्गन्स के लिए बहुत अच्छी है। तो कुछ एक्सरसाइजेज अगर आप अपने योगा इंस्ट्रक्टर या फिर जिम इंस्ट्रक्टर से पूछेंगे या फिर Online सर्च करेंगे, ये एक्सरसाइजेज करने से आपकी यूट्रस की ब्लड सप्लाई बेटर होती है। तो दैट इज़ ऑल गाइज. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे को फॉलो करिए Instagram पे sonal.parihar.33, फेसबुक पे पेज है Ask Your Gynaecologist, उस पर भी कंटिन्यूस रील्स आती हैं और आपके इन तीनों प्लेटफॉर्म्स पे यूट्यूब, Instagram और फेसबुक पे हम सारे क्वेश्चंस का आंसर देते हैं। कोशिश हमारी रहती है, हमारी टीम लगी रहती है आपको आंसर्स देने में। ठीक है, बाकी मैं लाइव तो आती हूँ। Last but not the least, अगर आपको मेरे से कंसल्ट करना है, जहां आप बैठे हैं, घर बैठे बैठे आप मेरे से वीडियो कॉल या voice call के थ्रू बात कर सकते हैं। तो आप इस नंबर पे या तो व्हाट्सएप करिए, आप मेरी ऑफिशियल वेबसाइट drsonalparihar.com पे जाइए, उसमें मेरे मेडिकल प्रोफेशन वाला जो पेज है उस पर जाइए और वहाँ पर आप क्लिक करिए consultation पे, तो आपको एक बटन मिलेगा जिसके थ्रू आप पेमेंट करके मेरे से consultation बुक कर सकते हैं। So that is all guys, see you all again very soon with a new video.